Hello students, welcome back once again to your online video classes बच्चों। So finally we are back with the new class of standard 12 mathematics, जहाँ पे कि हम हमारा Exercise 6.2 का आज सॉल्व करने वाले हैं सारा क्वेश्चंस। तो इसके पहला वाला जो क्लास था AOD का, application of derivative का, वो हमने बहुत अच्छे से कंप्लीट किया था, जिसमें कि हम इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शंस के बारे में पढ़े थे। Increasing function and decreasing functions के बारे में पढ़े थे बहुत अच्छे से, उसका डिटेल, डिटेल एनालिसिस किए थे और उसका 7 या 8 हमने क्या किया था, एग्जाम्पल्स भी किया था बहुत अच्छे से। एंड I hope कि सब बच्चों को वो क्लियर भी हो जाना चाहिए। तो जितने बच्चे यहाँ पे हैं थोड़ा सा रेस्पॉन्स दे देंगे अपना, ताकि हम जल्दी से क्लास को स्टार्ट करके ये वाला एक्सरसाइज का हर एक बिट को हम कंप्लीट कर पाएंगे। ठीक है बच्चों, तो ज़्यादा देरी ना करके फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो ये 6.2 जो एक्सरसाइज है वो हमारा, अ, increasing function and decreasing functions के बारे में ही है। सारा कॉन्सेप्ट बेस्ड कर रहा है इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शंस का। तो अगर आप लोग का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो बहुत सही से आप लोग कर लोगे। 2, 3 या 4 क्वेश्चन ऐसा है थोड़ा सा घुमा के हैं, बाकी सारा क्वेश्चन बहुत नॉर्मल है, आराम से आप लोग कर पाओगे। दो टाइप का क्वेश्चन होता था, एक होता था फाइंड द इंटरवल वाला क्वेश्चन, जहाँ पे कि हमको इंटरवल फाइंड करना पड़ता था, और एक होता था प्रूफ वाला क्वेश्चन, जिसमें कि हमको प्रूफ करना रहता था कि वो एस आई है या फिर एस डी है। तो ये दो टाइप का क्वेश्चन में ही ये एक्सरसाइज हमारा पूरा कंप्लीट हो रहा है। तो अभी से लेके नेक्स्ट 45 या 50 मिनट्स तक हम पूरा कंटिन्यूसली इसको रिवाइज करेंगे। जो क्वेश्चन मुझे लगेगा कि वो आप लोग कर पाओगे उसको मैं होमवर्क की तरह आप लोग के लिए छोड़ दूंगा। बाकी जो जो क्वेश्चन नहीं होगा, थोड़ा सा टफ है, वो मैं हिंट देके आप लोगों को समझा दूंगा ता, ता, ताकि आप लोग आराम से कर सको। ये वाला वीडियो मैं बस इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि बस यहाँ से देखो और लिख दो, वैसा नहीं है। यहाँ पे समझो और खुद करने का ट्राई करो, क्योंकि एग्जाम में आप लोगों को खुद ही करना है। वैसे तो एक्सरसाइज वाला करना नहीं चाहिए था, बट फिर भी ये थोड़ा सा टफ चैप्टर है, इसीलिए मैं इसका एक्सरसाइज भी आप लोग के लिए करके ले आ रहा हूँ। Is that clear बच्चों? तो अगर सब बच्चे यहाँ पे रेडी हैं तो थोड़ा सा यस सर लिखेंगे, then हम हमारा क्लास को स्टार्ट करते हैं फिर। तो ज़्यादा देरी ना करके फिर आते हैं डायरेक्टली क्वेश्चन नंबर 1 में। तो I hope सबको वीडियो दिख रहा होगा, विजिबल हो रहा होगा। अगर वीडियो, वीडियो विजिबल हो रहा है तो थोड़ा सा कमेंट सेक्शन में लाइव चैट में यस सर लिख देंगे, ताकि हम क्लास को बहुत इफेक्टिवली कंडक्ट कर सकें। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1 में आते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है और जो कि आ जाना चाहिए सबको। उससे पहले मैं पहले से बता देना चाहता हूँ कि इंक्रीजिंग फंक्शन, सॉरी, हाँ, अगर इंक्रीजिंग फंक्शन है तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारा डेरिवेटिव जो होना चाहिए वो ग्रेटर देन 0 होगा। अगर डिक्रीजिंग फंक्शन है और जहाँ पे देख रहे हो तो उसका derivative obviously must be less than 0 होगा। ठीक है, और एक बात बहुत ध्यान से समझ जाएंगे कि क्वेश्चन में बहुत सारा बुक में कहीं पे इंक्रीजिंग फंक्शन प्रूव करने बोला है, कहीं पे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग प्रूव करने बोला है। तो जो फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है we can write that function as increasing, और जो फंक्शन स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है उस फंक्शन को हम डायरेक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन लिख सकते हैं।
ये बात को हमेशा ध्यान में रखेंगे। कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर हमारा तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग निकला है या फिर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग लिखा है, बट प्रूव करने बोला है इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग। तो जहाँ पे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग या फिर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग निकला है तो we can write as increasing and decreasing function, no problem will be there. But एक इंक्रीजिंग को आप स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग को आप स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग नहीं लिख सकते, तो ऐसा क्वेश्चन है भी नहीं। तो बहुत सारे बुक में बस प्रिंटिंग का बस इधर उधर है, तो उसको कंफ्यूज नहीं होके अगर आपका एस आई भी निकल रहा है, मतलब F dash x is greater than zero भी निकल रहा है, तो उसका आप इंक्रीजिंग फंक्शन लेके चल सकते हो। वैसे ही एस डी अगर निकल रहा है, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग निकल रहा है, उसका आप डिक्रीजिंग फंक्शन मार के भी चल सकते हो। बट इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग को आप एस आई और एस डी नहीं ले सकते, ये बात बहुत क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ये तो गया बात हमारा। अभी क्वेश्चन नंबर वन का क्या बोला है, देखो इस टाइप का एग्जाम्पल पूरा परफेक्ट एग्जाम्पल हमने किया था, बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है। और मैंने बोला था आप डेरिवेटिव प्रोसेस से ही करना है इसको, ज़्यादा इफेक्टिवली आप लोग सॉल्व कर पाओगे। So that the function give, given by f of x equal to three x plus seventeen is strictly increasing. वो बोला है स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आपको प्रूव करके दिखाना है। स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग मतलब हमारे दिमाग में आ जाना चाहिए कि उसका डेरिवेटिव क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। तो पहले f of, f of x ले लिए थ्री एक्स प्लस सेवनटीन, तो ऑब्वियस सी बात है उसका जब हम डेरिवेटिव निकालेंगे बच्चों कितना होगा, थ्री एक्स प्लस सेवेंटी का डेरिवेटिव थ्री। उससे पहले मैं और एक बात भी बोलना चाहता हूँ कि अगर आप लोग application of derivative कर रहे हो, मतलब आपका डेरिवेटिव बहुत स्ट्रांग होना चाहिए पहले से। ये तो नॉर्मल डेरिवेटिव था, आगे का क्वेश्चन का बात कर रहा हूँ क्योंकि आगे ऐसा ऐसा क्वेश्चन है, अगर आप लोग उसका quotient rule, product rule, derivative का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो कहीं ना कहीं आप लोग उसको मिस कर रहे होगे। तो f dash x is three, obviously three अगर मिला बच्चों वो ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। थ्री हमेशा greater than, always greater than zero, then f dash x is always greater than zero हो गया। और अगर वो ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो हो गया then obviously बात है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो गया, ठीक है, बहुत सही क्वेश्चन। बट यहाँ पे अगर कोई कोई बुक में यहाँ पे स्ट्रिक्टली नहीं दिया है, ओनली इंक्रीजिंग लिखा है, तो आप लोग इसके बाद और एक स्टेप बस ऐड कर देना, since it is strictly increasing on R therefore it is only increasing also in R. Only तो नहीं लिखना है, लिखना है कि f of x is increasing on R. Is that clear? मैंने इसलिए पहले पॉइंट से ही बता दिया, तो कंफ्यूजन नहीं होना है और मतलब दिक्कत भी नहीं देना है। जो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है उसका आप इंक्रीजिंग लिख सकते हो, जो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है उसका आप डिक्रीजिंग लिख सकते हो, बट उसके उल्टा मतलब इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग को आप स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग नहीं लिख सकते। Is that clear? तो क्वेश्चन नंबर वन बहुत सही से क्लियर हो गया होगा आप लोगों का, I hope. तो ये वाला क्वेश्चन को हम प्रोसीड करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू में। बहुत सही सा क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन करने का यही मतलब है कि ई टू the x है, इसलिए मैंने कर दिया। अगर वही पॉलिनोमियल को देता तो मैं नहीं करता। क्वेश्चन नंबर टू में बोला है कि so that f of x equal to e to the power two x is strictly increasing. फिर से स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बोल दिया, मतलब क्या बच्चों, f dash x is greater than zero. तो एफ ऑफ एक्स मैंने ले लिया, एफ डैश एक्स कितना हो गया, two e to the power two x हो गया। इसको मैं हटा देता हूँ। हाँ, तो एफ डैश एक्स कितना मिल गया, two e to the power two a. Then obvious सी बात है ये हमेशा ग्रेटर देन जीरो होगा, क्योंकि e to the power a x के फॉर्मेट में है और e to the power a x हमेशा क्या होता है ना, ग्रेटर देन जीरो होता है। तो अगर e to the power two x greater than zero है तो टू मल्टीप्लाई करने से भी वो पूरा टोटल हमारा ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। और अगर पूरा टोटल ग्रेटर देन जीरो हो रहा है तो जीरो होने का चांसेस नहीं है, और अगर जीरो होने का चांसेस नहीं है तो we can consider it as strictly increasing. और अगर कहीं पे क्वेश्चन में आपका इंक्रीजिंग भी बोला है तो इसके बाद एक स्टेप बस ऐड कर देंगे, since it is strictly increasing therefore it is increasing on R. Is that clear? तो क्वेश्चन नंबर टू भी बहुत सही से कंप्लीट हो गया, I hope सबका क्लियर है। तो थोड़ा सा रिस्पॉन्स दिया करोगे बीच बीच में हर एक क्वेश्चन के बाद कि हाँ सर क्लियर है। अगर क्लियर नहीं है तो उसको मार्क करके रखेंगे, आफ्टर द क्लास आप लोग सेंड कर देना, मैं उसको करके पर्सनल विंडो में आपको शेयर कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में बच्चों आते हैं, जो जल्दी जल्दी ही इसको कंप्लीट करते हैं क्योंकि ज़्यादा टाइम, बस मुझे ये वाला वीडियो इसलिए बनाना था कि आप लोग को जो जो कॉन्सेप्ट में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है वो लोग आप क्लियर हो जाओ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में ये देखो f of x equal to sine x, हमारा एग्जाम्पल में हमने किया था पता है, तो आप लोग f of x equal to cos x वाला एक क्वेश्चन आपने एग्जाम्पल नंबर थ्री या टू में कल किया था, तो उसी के ऊपर में बेसिस में ही है, तो इसको मैं आप लोग के लिए छोड़ रहा हूँ। वो प्रूव करने बोला है कि एस आई करो जीरो से पाई बाई टू में, एस डी करो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग करो पाई बाई टू से पाई में, और नाइदर इंक्रीजिंग not नींद N I N D neither increasing nor decreasing zero से पाई में करना है, ठीक है। तो बहुत सही सा, अगर वो जीरो से पाई बाई टू में स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो रहा है, पाई बाई टू से पाई में स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो रहा है, तो जीरो से पाई में वो इंक्रीजिंग भी हो गया डिक्रीजिंग भी हो गया, जो कि केस हो गया हमारा स्पेशल केस, जो कि हमारा सिक्स नंबर वाला केस था, neither increasing nor decreasing, N I N D नींद, ठीक है। तो ये भी आराम से हो जाएगा आप लोगों का, ये मैंने आप लोगों के लिए छोड़ दिया, इसको कर लेना, I hope हो जाना चाहिए। अगर समझे हो तो बहुत अच्छे से समझ कर लेना, अगर नहीं समझे हो तो पहले उसको देख लो फिर इसको कर सकते हो। तो question number three also completed. Coming back to the बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे फाइंड द इंटरवल वाला क्वेश्चन आ गया हमारा टाइप टू वाला क्वेश्चन, ठीक है ना, जहाँ पे कि आपको इंटरवल फाइंड करना रहता है। जस्ट वेट, हाँ, तो यहाँ पे क्या बोला है, क्वेश्चन को रीड करेंगे। बोला है कि find the interval in which the function two x square minus three x is S I and S D. तो ऐसा कौन सा इंटरवल में ये जो फंक्शन दिया है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग भी होगा स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग भी होगा, ये आपको प्रूव करने बोला है। तो ऑब्वियसली बात है जब भी ऐसा क्वेश्चन दिया रहेगा तो पहली तो पहला तो बात है आप लोग को डेरिवेटिव निकाल देना है। तो f dash x will be four x minus three हो गया, टू एक्स स्क्वायर का derivative four x minus three का डेरिवेटिव माइनस थ्री एक्स का डेरिवेटिव माइनस थ्री। तो फॉर देखो इसको लिखने का प्रोसेस क्या है, ऐसे आप लोग तो टेबल करके भी बना सकते हो, मैंने इसको डायरेक्टली लिख दिया है क्योंकि ये लीनियर फैक्टर, मैंने बोला था ना हमेशा उसको लीनियर फैक्टर में कन्वर्ट करना है, तो ये directly four x minus three है मतलब लीनियर फैक्टर में ही है, इसके इस, इसमें और कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो पहले एफ डैश एक्स हमारा निकला फोर एक्स माइनस थ्री, तो हमको पहले तो एस आई निकालना है कौन से इंटरवल के लिए। तो for f of x to be S I strictly increasing then f dash x must be greater than zero. Strictly बोला है ना ग्रेटर देन, अगर ओनली इंक्रीजिंग बोलता तो यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू लेते, तो बुक में अगर आप लोग का इंक्रीजिंग है तो ग्रेटर देन इक्वल टू लेके लेना, उसी के अनुसार उसका आंसर दिया होगा। और अगर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है तो great must be strictly greater than लेना है, तो उसी के अनुसार आपका इंटरवल भी दिया होगा आंसर में, ठीक है। तो f dash x must be greater than zero, then four x minus three is greater than zero, then four x must be greater than three, then x must be greater than three by four, four आके डिवाइड हो गया तो थ्री बाई फोर से बड़ा होना चाहिए, तो थ्री बाई फोर से इन्फिनिटी होगा ऑब्वियसली, तो three by four comma infinity, three by four में ओपन, इन्फिनिटी में ओपन, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बोला है और स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग में three by four is not included. अगर नॉर्मल इंक्रीजिंग होता तो we can just put a square bracket over three by four. Is that clear? तो our that function is strictly increasing on the interval three by four comma interval three by four in three by four excluded, infinity also excluded, ठीक है। अभी बी, बी में क्या बोला है, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग करने बोला है, तो सेम कॉन्सेप्ट रहेगा बट लेस देन हो जाएगा। तो f dash x must be less than zero, four x minus three less than zero, four x must be less than three, then x must be less than three by four, then x belongs to three by four से छोटा, तो ऑब्वियसली अगर मैं बीच में थ्री बाई फोर को रखूँ तो थ्री बाई फोर से छोटा मतलब माइनस इन्फिनिटी से थ्री बाई फोर, तो x belongs to minus infinity से three by four, minus infinity excluded, या फिर ओपन ब्रैकेट थ्री बाई फोर में भी ओपन ब्रैकेट। तो hence f of x is strictly increasing on three by four से infinity and f of x is strictly decreasing on minus infinity से थ्री बाई फोर। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, और ये वाला सेम क्वेश्चन हमारा I think cbse का सिंपल क्वेश्चन पेपर में भी आया था, इस टाइप का क्वेश्चन, ये सेम, सेम तो नहीं था, इस टाइप का ऐसा टू बाई थ्री ऐसे क्या एक निकल रहा था, तो इस टाइप का क्वेश्चन ही आने वाला है। तो आपको बस कॉन्सेप्ट क्लियर होना है और उसी कॉन्सेप्ट को बेस करके आप लोग को सोल्यूशन का करना है कि कहीं पे फाइंड द इंटरवल वाला क्वेश्चन पूछा होगा या फिर कहीं पे प्रूविंग वाला। प्रूविंग वाला क्वेश्चन आने नहीं आने का चांसेस ज़्यादा है, फाइंड वाला क्वेश्चन ही आने का चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि हम एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन कर रहे हैं, बट छोड़ नहीं सकते हम कुछ भी, ठीक है ना, तो इसलिए करना तो पड़ेगा आपको। ये वाला देखो, ये भी सेम क्वेश्चन है, इस टाइप का एग्जाम्पल भी हमने किया है, बस मैं इसको हिंट दे दे रहा हूँ, आप लोग कर लेना इसको। हाँ, मैं फैक्टराइज वगैरह मैं डायरेक्टली कर दे रहा हूँ, कर दूंगा, आप लोग बस इसको खुद से कर लेना थोड़ा। हाँ बढ़िया। बोला है कि find the interval in which the function f is given by f of x equal to two x cube minus three x square minus thirty six x plus seven. तो ऑब्वियसली बात है, पहले आपको एफ डैश एक्स निकाल देना है, इसका डेरिवेटिव तो आ रहा होगा। अगर, अगर कोई बच्चा यहाँ पे है जिसको इसका डेरिवेटिव नहीं आ रहा ना, तो बच्चा आपको ये वीडियो देख के कुछ फायदा नहीं है, आप लोग पहले डेरिवेटिव का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाओ, फिर आके ये वाला एप्लीकेशन देखना। मैं पहले से ही, पहला दिन से, पहला क्लास से ही आप लोगों को वही बात सेम रिपीट कर रहा हूँ कि अगर आप लोगों का डेरिवेटिव क्लियर नहीं है तो आप लोग ये वाला देख के अपना टाइम बस वेस्ट कर रहे हो, क्योंकि अगर क्लियर नहीं है तो सीधी सी बात मान जाओ सर क्लियर नहीं है, पहले डेरिवेटिव को कर लो फिर एप्लीकेशन में, क्योंकि the name of the chapter is application of derivative. Obvious सी बात है कि डेरिवेटिव का अगर, अगर आपका क्लियर नहीं है तो एप्लीकेशन कहाँ से होगा बेटा, ठीक है। बहुत सिंपल सा बात है, मैं किसी को भी यहाँ पे मतलब, ये नहीं कर रहा कि आप लोग को नहीं आता बोल के, अगर नहीं आता तो पहले डेरिवेटिव कर लो, आप लोग का ही वाला ही है, क्योंकि एग्जाम में आप लोग को ही पढ़ना है, आप लोग को ही करना है, आप लोग का दोस्त, आप लोग के मम्मी पापा, या फिर मैं जाके आप लोग के एग्जाम कॉपी में नहीं लिखूंगा।
एक्सक्यूज मी। ओके बच्चों, तो फाइनली क्लियर है सब बच्चे यहाँ पे अगर है तो थोड़ा सा रिस्पॉन्स दिया करेंगे, हाँ सर समझ में आ गया बोल के। चार नंबर तक, पाँच नंबर हम कर रहे थे, हाँ हम डेरिवेटिव में थे, तो इसका डेरिवेटिव तो आ जाएगा ना बच्चों, six x square minus six x minus thirty six. मैं डायरेक्टली यहाँ पे फैक्टराइज भी कर दिया, हाँ क्योंकि बस मैं हिंट दे रहा था इसलिए। इसका फैक्टराइजेशन करने से एक्स प्लस टू और एक्स माइनस थ्री हो गया, एफ डैश एक्स। सिक्स एक आ रहा था तो सिक्स आएगा तो ऑब्वियसली वो तो जीरो ही हो जाएगा ना, मतलब ग्रेटर देन करने से। तो एफ डैश एक्स के लिए हमारा क्या होना चाहिए, इसको ग्रेटर देन रखना है, तो वो ग्रेटर देन कब होगा, तो मैंने यहाँ पे इंटरवल यहाँ पे ऑलरेडी ब्रेक करके रखा है, देखो यहाँ पे जगह नहीं था मैंने इसलिए ऊपर कर दिया था, यहाँ पे इंटरवल मैंने ब्रेक किया है। मेरा क्रिटिकल पॉइंट कौन सा निकला देखो, यहाँ पे अगर हमारा ये फैक्टराइजेशन हुआ तो एक निकला माइनस टू, एक निकला प्लस थ्री, तो पहले मैंने लिखा माइनस टू को, फिर लिखा मैंने प्लस थ्री को, फिर तीन इंटरवल हो गया, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू, माइनस टू से थ्री, थ्री से इन्फिनिटी। तो इंटरवल में जब हमने चेक किया, इसका प्लस आ रहा था, इसका माइनस आ रहा था, इसका क्या आ रहा था, प्लस आ रहा था, ठीक है। तो पॉजिटिव कहाँ पे आ रहा है चेक कर लो, पॉजिटिव आ रहा है आपका माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू और थ्री से इन्फिनिटी। तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू और थ्री से इन्फिनिटी में वो क्या हो गया, अब जहाँ पे पॉजिटिव होगा एफ डैश एक्स वहाँ पे वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो जाएगा, और टू से टू माइनस टू से थ्री में वो F dash x less than हो रहा था, तो obviously x belongs to minus two से थ्री में वो क्या हो जाएगा, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो जाएगा। So that function given in the question is strictly increasing on minus infinity से माइनस टू यूनियन थ्री से infinity, and that function is decreasing on, strictly decreasing on minus two से थ्री। आई होप ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा आप लोगों का। फाइव नंबर तक बच्चों सबका क्लियर है, थोड़ा सा रिस्पॉन्स दे दिया करेंगे, हाँ सर क्लियर है बोल के, बहुत बढ़िया। सिक्स नंबर बच्चों वो ए से डी मैंने आप लोगों के लिए होमवर्क दे दिया, क्योंकि अभी तक वही वाला फाइंड द इंटरवल वाला हम करते आ रहे हैं, इसलिए ए से डी आप लोग का होमवर्क है, आप लोग कर लोगे। जो बच्चों को नहीं आ रहा, अगर बहुत प्रैक्टिस करने के बाद भी नहीं हो रहा तो आप लोग मुझे कमेंट करना या फिर इनबॉक्स में मैसेज करना, ताकि मैं आप लोगों को करके सेंड कर दूँ। बट आई होप अगर इतना तक किए हो तो ए से डी आराम से आ जाना चाहिए। ई वाला सर फिर आपने क्यों किया? ई वाला मैंने इसलिए किया, थोड़ा सा टफ है क्वेश्चन, ज़्यादा टफ नहीं था, थोड़ा सा टफ था, इसलिए बस आपको करके दिखा दे रहा हूँ कि डेरिवेटिव मैं most important thing is derivative, मैंने पहले से बोल के रखा है। तो इसका डेरिवेटिव जब हम करेंगे तो कुछ बच्चे क्या है ना, क्या किए ना, इसको खोल दिए। अगर इसको खोल देंगे भी हो जाएगा, पॉलिनोमियल फंक्शन एक हो जाएगा, फिर ईच टर्म का हमको डेरिवेटिव करना है, बट खोलने में बहुत सारा टर्म हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, जो कि बहुत लेंदी हो जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे आपको प्रोडक्ट रूल डालना है, you into we के फॉर्मेट में है, तो u into derivative of v plus v into derivative of u। तो यहाँ से आपका क्या कॉमन आ रहा है देखो, x प्लस वन का होल क्यूब, तो होल स्क्वायर, यहाँ से स्क्वायर और यहाँ से स्क्वायर, तो थ्री और थ्री भी कॉमन आ रहा है, तो three into x minus three का whole square into x plus one का होल स्क्वायर, दोनों टर्म से मैंने कॉमन ले लिया। पहले में बचा कितना, यहाँ पे तीन था, दो चला गया, तो एक बचा एक्स प्लस वन, यहाँ पे तीन था, दो चला गया, बचा एक्स माइनस थ्री। तो इसको अगर कटिंग डाउन करेंगे तो टू एक्स माइनस टू, यहाँ से कॉमन लेंगे two, two into x minus one, तो टू और यहाँ पे है थ्री, टू थ्री जा कितना हो गया सिक्स, इतना तक क्लियर है? तो आपका कितना हो गया चेक कर लो यहाँ पे, यहाँ पे आपका एफ डैश एक्स कितना हो गया बच्चों, कहाँ गया एफ डैश एक्स, हाँ एफ डैश एक्स आपका कितना हो गया चेक कर लो। यहाँ पे थ्री था, यहाँ पे टू था, थ्री टू जा सिक्स हो गया, यहाँ पे एक्स माइनस थ्री का whole square, x plus one का whole square, x minus one, तो ये बन गया आपका एफ डैश एक्स। तो यहाँ से अगर क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे, क्योंकि वही क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे तभी तो हमारे इंटरवल में ब्रेक कर सकते हैं, तो क्रिटिकल पॉइंट के लिए उसको जीरो पकड़ लो, तो एक्स माइनस थ्री है मतलब एक निकला थ्री, एक्स प्लस वन है तो एक निकला माइनस वन, और एक्स माइनस वन है तो एक निकला वन, तो three minus one one are the critical point जहाँ पे कि हमको इंटरवल को ब्रेक करना है। तो इधर रहा माइनस इन्फिनिटी, इधर रहा इन्फिनिटी, एक रखेंगे माइनस वन, एक रखेंगे वन, एक रखेंगे थ्री। ये बात ध्यान से रखेंगे, फ्लो फ्लो में गलती हो जाता है, मैं पहले से बता रहा हूँ। मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बच्चे ज़्यादा बच्चे वहीं पे गलत करते हैं। यहाँ पे थ्री माइनस वन वन है, वो लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे वन, यहाँ पे माइनस वन कर देंगे, बट ऐसा नहीं करना है, आपको सिक्वेंशियली रखना है कि छोटे से बड़े क्रम में रखना है। तो पहले माइनस वन आएगा फिर वन आएगा। तो ये छोटी सी बात है कि अभी तुम लोग बोलोगे सर ये तो सिंपल सा बात है, ये सबको आता है, बट एग्जाम के प्रेशर में वो सेम वो छोटी बात नहीं होती बेटा, वो ऑटोमेटिकली वैसे हो, हो जाएगा। थ्री माइनस वन और वन लिख दोगे फिर गलत हो जाएगा, इंटरवल ही गलत हो जाएगा, इसलिए वो बात में थोड़ा सा ध्यान देंगे। इज दैट क्लियर सबका? बहुत बढ़िया। तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन एक इंटरवल हुआ, फिर माइनस वन से वन, वन से थ्री और थ्री से इन्फिनिटी। जो बच्चों का डाउट था कि सर हमारा तो एक प्लस आएगा तो ऑब्वियसली उसके बाद माइनस प्लस माइनस प्लस बिना देखे कर देंगे, बट वो जो कॉन्सेप्ट था यहाँ पे बदल दूंगा मैं। चेक करो, यहाँ पे थ्री से इन्फिनिटी में प्लस हो रहा है, वन से थ्री में भी प्लस आ रहा है, बट क्या उसके बाद भी प्लस माइनस आया? नहीं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये दोनों में माइनस आ गया, ये दोनों में क्या आ गया, प्लस आ गया। तो ऐसा बहुत हर केस में जो होगा प्लस माइनस प्लस माइनस, इसका कोई गारंटी नहीं है। आपको वैल्यू पुट करना है, वैल्यू पुट करके देखना है। तो मैंने वैल्यू कैसे क्या क्या पुट किया वो तो मैं नहीं करूंगा, आप लोग को करना है। मैंने बस वैल्यू पुट करके मेरा इंटरवल का साइन मैंने चेक कर दिया, S I G N sign. तो ऑब्वियस सी बात है, आप लोग माइनस वन से एक छोटा ले जाओ तो यहाँ पे पुट कर दो एफ डैश एक्स में, वो नेगेटिव निकलेगा। माइनस वन से वन के अंदर एक ले लो, नेगेटिव निकल रहा है। वन से थ्री के अंदर एक लो, पॉजिटिव निकलेगा। थ्री से इन्फिनिटी के अंदर एक लो, एक पॉजिटिव निकलेगा। तो हमारा इंटरवल कैसे ब्रेक हुआ, माइनस माइनस प्लस प्लस में ब्रेक हुआ। तो ये तो हो गया हमारा इंटरवल ब्रेकिंग। फिर हमको एस आई और एस डी चूज करना है। तो S I S D choose करने के लिए जहाँ पे एफ डैश एक्स पॉजिटिव है उसमें एस आई, जहाँ पे एफ डैश एक्स नेगेटिव है उसमें क्या एस डी, ऑब्वियस सी बात है। तो एस आई कहाँ पे हो रहा है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग कहाँ पे हो रहा है, वन से थ्री में और थ्री से इन्फिनिटी में वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो रहा है। माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, माइनस वन से वन में वो क्या हो रहा है, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। और सर फिर ये अंदर वाला जो हमारा क्रिटिकल पॉइंट है उसको क्यों नहीं लिया हमने? एक बच्चा बोलेगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये राइज भी होना चाहिए कि सर यहाँ पे वन से इन्फिनिटी तक सारा में पॉजिटिव है, ऑब्वियस सी बात है, वन से इन्फिनिटी में सारे में पॉजिटिव है, तो we can write one comma infinity.
तो ये सर क्यों नहीं लिखे, ये क्यों नहीं लिखे, क्योंकि अंदर में एक थ्री पॉइंट हो जा रहा है जहाँ पे कि फंक्शन का वैल्यू डेरिवेटिव जीरो हो जा रहा है, तो जीरो हमको नहीं लेना है क्योंकि वो एस आई एस डी पूछा है। अगर ओनली इंक्रीजिंग पूछता तो we can write one से इन्फिनिटी, क्योंकि यहाँ पे जीरो अलाउड है, बट यहाँ पे एस आई और एस डी में जीरो अलाउड नहीं है, इसलिए जो ब्रेक हमने करना पड़ा, यहाँ पे यूनियन देना पड़ा, वो उसी के लिए, क्योंकि थ्री इधर एस एस आई में थ्री में वो जीरो हो रहा था और ये माइनस इन्फिनिटी वन में अंदर में एक माइनस वन था जहाँ पे जीरो हो रहा था, इसलिए हमको हमारा इंटरवल को ब्रेक करके लिखना पड़ा वन से थ्री, थ्री से इन्फिनिटी, और एस डी के लिए माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, माइनस वन से वन। अगर ओनली यहाँ पे डिक्रीजिंग पूछता तो we can write minus infinity से वन, अगर यहाँ पे ओनली इंक्रीजिंग पूछता तो वी कैन राइट वन से इन्फिनिटी। Is that clear? बहुत सिंपल सा लॉजिक है, बस उसको ध्यान में रखना है कि एस डी और एस आई अगर दिया है तो वहाँ पे जीरो इंक्लूडेड नहीं होगा, बट अगर ओनली इंक्रीजिंग ओनली डिक्रीजिंग बोला है तो वी कैन टेक जीरो, तो उसी के अनुसार आपको इंटरवल को ब्रेक करना पड़ेगा। तो बहुत ये इंपॉर्टेंट हो जा रहा है क्वेश्चन में देखने के लिए कि वहाँ पे आपको एस आई पूछा है या फिर नॉर्मल इंक्रीजिंग पूछा है। Is that very much clear बच्चों? बहुत डिटेल में मैंने समझा दिया, आई होप आप लोगों को भी समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो थोड़ा सा कमेंट सेक्शन में ये सर लिख देंगे। सिक्स नंबर तक बच्चों पूरा क्लियर है? क्या हम सेवन नंबर में जा सकते हैं? हाँ सर चलिए, बहुत बढ़िया। सेवन नंबर का क्वेश्चन बच्चों थोड़ा सा देखेंगे। बोला है कि सो that यहाँ पे एक फंक्शन दिया है y equal to log one plus x minus two in two x by two plus x where x is greater than equal to minus one is an increasing function. यहाँ पे ओनली इंक्रीजिंग बोला है, तो एस आई अगर निकला भी ना तो उसका आप इंक्रीजिंग ले सकते हो, no problem will be there. Function of x throughout its domain, domain में वो क्या होना चाहिए, इंक्रीजिंग होना चाहिए वो बोल रहे हैं। तो अगर एस आई भी निकला तो you can take it as increasing function. तो पहले तो आपको देखना है कि हमारा फंक्शन क्या है। ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा फंक्शन दे दिया। अभी तक हम पॉलिनोमियल्स का कर रहे थे, एक स्टेप में हमारा डेरिवेटिव निकल रहा था, बट इसको आप लोग एक स्टेप में डेरिवेटिव नहीं निकाल सकते, इसके लिए आपको करना पड़ेगा। तो इसीलिए मैंने बोला कि अगर आपका डेरिवेटिव क्लियर नहीं है तो कहीं ना कहीं आप लोग फंस जाओगे, क्योंकि क्वेश्चन वो ऐसा वाला देगा, बड़ा वाला, ठीक है। तो करते हैं स्टेप वाइज। तो y equal to f of x function of x है, वो मैंने लिख दिया फंक्शन को। तो पहले है लॉग वन प्लस एक्स, तो चेन रूल लगाएंगे तो one by one plus x आ, और वन प्लस एक्स का चेन रूल में करेंगे तो डेरिवेटिव वन हो रहा है, तो one by one plus one by one plus x हो गया उसका derivative. Two x by two plus x का प्रोडक्ट चेन क्वोशेंट रूल डालेंगे तो v into derivative of u minus u into derivative of v whole divided by v square, वो तो पता ही है। तो two plus x into two minus two x by two plus x का होल स्क्वायर। फिर एफ डैश एक्स will भी यहाँ पे इसको रखा मैंने, इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना हो गया four plus two x minus two x whole divided by two plus x का whole square. Two x two x cancel हो गया, बचा कितना ऊपर में फोर, तो one by one plus x minus four by two plus x का होल स्क्वायर। फिर इसको एलसीएम ले लिया तो एक्स प्लस वन का x plus one into two plus x का होल स्क्वायर, इधर हो गया एक्स प्लस टू का whole square minus four into one plus x. इतना था क्लियर।
इतना तक क्लियर है सबका? हाँ सर क्लियर है। फिर मैंने क्या करना बच्चों, इसको, इसका ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल दिया, x square plus four x, x square plus four x plus four हो गया, माइनस यहाँ पे ब्रैकेट खोल दिया, minus four minus four x, ठीक है। तो यहाँ से four x minus four x cut गया, प्लस फोर माइनस फोर कट गया, बचा कितना, ओनली एक्स स्क्वायर। तो ये वाला टर्म हमारा बचा लास्ट में फाइनली, कौन सा term, x square whole divided by x plus one whole into two plus x का होल स्क्वायर, ये मिला आपको क्या, एफ डैश एक्स। इतना तक क्लियर है। तो अगर आप लोग को डेरिवेटिव क्लियर नहीं है तो आप लोग ये वाला स्टेप तक नहीं पहुंच सकते, और अगर ये वाला स्टेप तक नहीं पहुंच पा रहे हो तो ऑब्वियसली आप लोग का उसके बाद वाला स्टेप कैसे करोगे, सीधी सी बात है, ठीक है ना। पॉलिनोमियल फंक्शन था इसलिए वन स्टेप में हम कर रहे थे, but quotient rule product rule अगर आप लोग डेरिवेटिव में पूरा माहिर ना हो तो डायरेक्टली तो नहीं कर सकते, ऑब्वियस सी बात है, तो आपको करना पड़ेगा जैसे भी हो, ठीक है ना। तो हमको दिखाना है कि हमारा जो डेरिवेटिव वाला टर्म आया वो आइदर ग्रेटर है या फिर लेस है जीरो से, क्योंकि वही जज करेगा ना। अगर ग्रेटर हुआ तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, अगर लेस हुआ तो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग या फिर नॉर्मल डिक्रीजिंग। तो आपको देखना है कि एज यहाँ पे न्यूमरेटर में एक्स स्क्वायर है तो x square is always greater than और इक्वल टू जीरो। ऑब्वियसली बात है, x square of any number will be greater than और इक्वल टू जीरो। अगर जीरो लेंगे तो जीरो होगा या फिर उससे बड़ा होगा, छोटा तो नहीं होगा, माइनस में नहीं आएगा। एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर है डिनोमिनेटर में, टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर, वो भी हमेशा जीरो से बड़ा होगा क्योंकि स्क्वायर फंक्शन है, मतलब उसको देखना नहीं है, वो हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा। बट यहाँ पे एक डोमेन में दिया था x greater than minus one, कहाँ पे दिया था सर, यहाँ पे दिया था, चेक कर लो, इसलिए मैं इसको मार्क करके रखा था। X greater than minus one, it is it is already given in the question. तो अगर वो ग्रेटर देन माइनस वन है तो क्या मैं माइनस वन को उधर लेके x plus one is also greater than zero लिख सकता हूँ? हाँ ऐसा लिख सकते हैं। तो ध्यान से देखो, एक्स ध्यान से अगर हम देखेंगे अभी तीनों स्टेप को, तो मैं मुझे पहले क्या मिला था, x square is greater than zero, फिर मुझे क्या मिला एक्स प्लस टू का whole square is greater than zero, और फिर मुझे ये दोनों से क्या मिला x plus one is also greater than zero. तो अगर हम बच्चों ध्यान से देखेंगे, ये भी ग्रेटर देन जीरो, ये भी ग्रेटर देन जीरो, ये भी ग्रेटर देन जीरो, तो total will be greater than zero और नॉट? यस सर, बहुत सिंपल, बहुत सिंपल, क्लियर है। तो we can write, we can write total will be greater than zero, yes sir लिख सकते हैं। और अगर वो टोटल ग्रेटर देन जीरो हुआ तो वो क्या था हमारा, क्या था वो एफ डैश एक्स था, तो we can write f dash x is also greater than zero, clear है। तो सर ग्रेटर देन इक्वल टू क्यों नहीं लिखे, क्योंकि यहाँ पे ग्रेटर देन था ओनली, तो वो इक्वल टू को मैंने कर नहीं किया क्योंकि जीरो होने का चांसेस नहीं है, तो इसीलिए जीरो को मैंने कर दिया, तो f dash x is greater than zero. तो since it is greater than zero तो we can write it is strictly increasing throughout its domain, that is जो भी दिया था। सो आई होप ये वाला कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाना चाहिए कि हमने पहले दिखाया कि x square is greater than zero, फिर उसका एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर भी ग्रेटर देन जीरो, और लास्ट में इसमें डोमेन से भी हमने निकाल दिया since x is greater than minus one then x plus one is also greater than zero.
तो we can sum up all these equations, either आप इक्वेशन देके कर सकते हो या फिर हम डायरेक्टली लिख सकते हैं। Since all the quantities are greater than zero then total division will also be greater than zero, then f dash x will be greater than zero, and since f dash x is greater than zero then you can say that f of x is strictly increasing throughout its domain and hence proved. बहुत सही बच्चों, एंड बहुत क्लियर है कॉन्सेप्ट ये वाला भी। तो आई आई थिंक जितने बच्चे हैं यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, तो कमेंट सेक्शन में थोड़ा सा लिख देंगे यस सर पूरा क्लियर है। Is that बहुत बढ़िया से क्लियर, बढ़िया बढ़िया बहुत बढ़िया। क्या हम आए एट नंबर में? हाँ सर चलिए एट नंबर का क्वेश्चन है बच्चों। ये जो six seven eight nine ten तक क्वेश्चन है, थोड़ा सा डेरिवेटिव में थोड़ा सा आपको मतलब दिक्कत दे सकता है, क्योंकि अगर आपका डेरिवेटिव क्लियर नहीं, अगर डेरिवेटिव क्लियर है तो बहुत आसानी से आप लोग ये एक्सरसाइज को कर रहे होगे, बट अगर डेरिवेटिव कहीं ना कहीं थोड़ा सा डगमगा रहा है आप लोग का तो थोड़ा बहुत आप लोग मतलब हैरान हो सकते हो, बट बाकी अभी जो स्टेज में आप लोग हो हो जाना चाहिए, ठीक है। बहुत बढ़िया। क्या हम आए एट नंबर में? हाँ sir. Find the value of x, आपको एक्स का वैल्यू निकालना है फॉर which ये जो फंक्शन दिया है it it is a increasing function बोला है। अच्छा तो सीधा सा बात, पहले लिख दो y equal to f of x, मैंने लिख दिया x whole into x minus two का होल स्क्वायर। इसको खोल देंगे तो बच्चों कितना हो गया x square minus two x का होल स्क्वायर। तो पहले हमको एफ डैश एक्स निकालना है, एफ डैश एक्स will be इसका डेरिवेटिव, तो ये हमारा x to the power n के फॉर्मूला में है, तो फॉर्मूला क्या होता है n into x to the power n minus one. तो two into x square minus two x का पावर वन हो गया, फिर two x x square minus two x का डेरिवेटिव कितना हो गया two x minus two, obviously chain rule में। तो ये हो गया आपका, वहां से मैंने एक्स कॉमन ले लिया, पहला से मैंने कितना कॉमन ले लिया, एक्स कॉमन ले लिया, चेक करो, ये दोनों से मैंने एक्स कॉमन ले लिया, ये दोनों से मैंने टू कॉमन ले लिया, तो इधर हो गया two into x into x minus one into two into x minus one, तो टू टू जा कितना हो गया फोर एक्स और x minus one into x minus two. तो एफ डैश एक्स तक सबका क्लियर है पूरा कॉन्सेप्ट? एफ डैश एक्स तक क्या बच्चों सबका क्लियर है कॉन्सेप्ट? हाँ क्या हो गया, ये स्क्रीनशॉट हो गया शायद, ओके हाँ सॉरी। एफ डैश एक्स तक बच्चों क्या क्लियर है सबका कॉन्सेप्ट बता देंगे थोड़ा। हाँ सर क्लियर है, एफ डैश एक्स तक तो पूरा क्लियर है, मैंने बोला ना एफ डैश एक्स अगर आपका क्लियर है तो बाकी उसके बाद वाला स्टेप कोई भी आसानी से कर लेगा। तो मैंने मेरा फंक्शन दिया था, मैंने एफ डैश एक्स निकाल दिया। अभी बोला है कि इंक्रीजिंग प्रूव करो, तो इंक्रीज मतलब उसका डेरिवेटिव को जीरो से बड़ा दिखाना है, तो दिखा देते हैं, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो फॉर एफ ऑफ एक्स और वाई, क्योंकि वाई के फॉर्मेट में दिया है या फिर एफ ऑफ एक्स, उसको अगर आपको इंक्रीजिंग दिखाना है तो f dash x must be greater than zero, obvious सी बात। और उसको मैंने ऑलरेडी, मैंने हमेशा आपको बोला है कि कोई भी ऐसा फैक्टर दिया होगा उसको लीनियर फैक्टर में कन्वर्ट कर देना हमेशा। लीनियर फैक्टर में कन्वर्ट करने से हमारा हो गया four x into x minus one into x minus two greater than zero. तो पहले आपको क्या निकाल देना है, क्योंकि अब आपको उसको इंटरवल में ब्रेक करना है, तो पहले आपको क्या चाहिए, क्रिटिकल पॉइंट चाहिए। क्या चाहिए बच्चों, क्रिटिकल पॉइंट्स। और क्रिटिकल पॉइंट्स कैसे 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 निकालते हैं, इसको टोटल को जीरो पकड़ लो, तो कहाँ कहाँ पे जीरो होता है, एक्स जीरो में जीरो होगा, इधर माइनस वन है मतलब वन में होगा, माइनस टू है मतलब टू में होगा। तो मैं और पूरा स्टेप नहीं कर रहा, डायरेक्टली सीपी साइड में लिख दिया जीरो वन टू बोल के, ठीक है, पूरा क्लियर इतना तक।
तो क्या हम उसको इंटरवल में ब्रेक कर देंगे अभी? हाँ सर कर दीजिए। तो इंटरवल में जब ब्रेक कर दिए बच्चों तो क्या हो गया उसका इंटरवल, एक हो गया जीरो, मैंने पहले से बोला है, पहले लिखेंगे जीरो, फिर लिखेंगे वन, फिर लिखेंगे टू। इधर है तो माइनस इन्फिनिटी, ये है प्लस इन्फिनिटी। कितना इंटरवल हुआ फिर चेक कर लो, एक हुआ माइनस इन्फिनिटी से जीरो, एक हुआ जीरो से वन, एक हुआ वन से टू, एक हुआ टू से इन्फिनिटी, ठीक है। अगर हम वैल्यू को चेक करेंगे, साइन को चेक करेंगे, तो इसमें निकल रहा है आपका माइनस, इसमें निकल रहा है आपका प्लस, इसमें निकल रहा है आपका माइनस, इसमें तो सर इसमें तो माइनस प्लस निकल गया। तो वो डिपेंड करता है क्वेश्चन कैसा है, तो आपको वैल्यू पुट करके ही चेक करना है, ऐसे बिना देखे नहीं लिखना है, ठीक है। बट आपको इंक्रीजिंग वाला वैल्यू चाहिए, तो ऑब्वियस सी बात है इंक्रीजिंग वाला वैल्यू कहाँ पे आ रहा है आपका, हमारा इंटरवल कौन सा आ रहा है, जीरो से वन में इंटरवल आ रहा है प्लस, और टू से इन्फिनिटी में, तो ऑब्वियस सी बात है, तो ऑब्वियस सी बात है कहाँ पे वो फिर इंक्रीजिंग होगा, required values of x will be, जहाँ पे वो इंक्रीजिंग होगा दैट इज योर जीरो से वन, जीरो से वन में वो प्लस हो रहा है और टू से इन्फिनिटी में प्लस हो रहा है, तो जीरो से वन यूनियन टू से infinity will get the increasing value of x. So hence function is increasing on the particular interval 0 से 1 and 2 से infinity. I hope बच्चों ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर है सबका, आई होप क्लियर है। तो थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में लिख देंगे हाँ सर क्लियर है, एट नंबर भी बहुत सही। क्या हम प्रोसीड करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में? यस सर। ये क्वेश्चन थोड़ा बहुत बच्चों को थोड़ा सा परेशान कर रहा है due to the derivative only. बच्चे इसका डेरिवेटिव प्रॉपरली कर नहीं पा रहे, इसलिए इसमें कंफ्यूजन हो रहा है, बट मैं, मैं आपको करके दिखा दे रहा हूँ, फिर मुझे बताना अगर आपका डाउट है तो। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस डेरिवेटिव में थोड़ा हल्का बहुत आपको स्टेप्स करना है, बाकी तो क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। देखना चाहते हो? स्टार्ट करते हैं। बोला है कि prove y equal to four sine theta by two plus sine theta, two plus cos theta minus theta is an increasing function on theta from zero से पाई बाई टू। जीरो से पाई बाई टू में ये जो फंक्शन दिया है y equal to function of theta, यहाँ पे y जो है वो x के फॉर्मेट में नहीं दिया है, वो f ऑफ थीटा के फॉर्मेट में दिया है, जो कि इंक्रीजिंग है, ये इंटरवल में बोला है। इंक्रीजिंग का मतलब इसका जो डेरिवेटिव होना चाहिए वो जीरो से पाई बाई टू में क्या होगा बोल रहे हैं, ग्रेटर देन जीरो होगा, बोल दिया ना इंक्रीजिंग प्रूव करो, तो ऑब्वियसली उसका greater than equal to zero होगा, ठीक है। तो क्या हम स्टार्ट करें इसका डेरिवेटिव? बहुत सिंपल सा है, बट थोड़ा सा स्टेप को आपको ध्यान से देखना है, बाकी क्लियर है हो जाएगा पूरा। Given y equal to f of theta that is four sine theta by two cos theta minus theta, ठीक है। पहला स्टेप, तो पहला स्टेप तो यहाँ पे दिख रहा है मुझे कि डिवीजन फॉर्मेट में है, मतलब यहाँ पे आपका कौन सा फॉर्मेट लग रहा है, कोसेंट रूल लग रहा है, और थीटा का तो डेरिवेटिव वन ही होता है क्योंकि हम एफ डैश थीटा निकाल रहे हैं, एफ ऑफ थीटा गिवन है आपको, एफ डैश थीटा निकालना है, तो obviously with respect to theta में हम कर रहे हैं, ठीक है ना। तो थीटा का डेरिवेटिव तो वन ही होगा। तो पहला का हम कोसेंट रूल डाल रहे हैं, तो कोसेंट रूल का फॉर्मूला क्या है, v into v into u dash derivative of u minus u into v dash that is derivative of v by v square. पता तो होगा सबको quotient rule, product rule, quotient rule of your derivative.
तो पहले मैंने किया v into derivative of u four cos theta minus u into derivative of v, तो टू का जीरो कॉस थीटा का minus sine theta divided by two plus cos theta का होल स्क्वायर, थीटा का डेरिवेटिव हो गया माइनस वन। क्लियर, इतना तक पूरा क्लियर? हाँ, तो थोड़ा सा मैं नीचे कर दे रहा हूँ, बहुत बढ़िया। इसके बाद बच्चों देखो ध्यान से, हमने क्या किया, आ, यहाँ पे मैंने क्या किया ना, फोर कॉमन ले लिया, क्योंकि यहाँ पे एक फोर था, यहाँ पे एक फोर था, तो मैंने फोर को कॉमन ले लिया। तो यहाँ पे बच रहा है कितना देखो, तो यहाँ पे बच्चा पहले मल्टीप्लाई कर दो टू इंटू कॉस थीटा, तो पहला टर्म आ गया टू इंटू कॉस थीटा, यहाँ पे cos theta into cos theta हो गया आपका कॉस स्क्वायर थीटा, और यहाँ पे माइनस माइनस हो गया प्लस, और साइन थीटा और साइन साइन थीटा हो गया साइन स्क्वायर थीटा, तो फोर कॉमन चला गया, तो बचा कितना two cos theta plus cos square theta plus sine square theta whole divided by two plus cos theta whole square minus one. इतना तक तो सबका क्लियर है, इतना तक सबका क्लियर है। अभी देखो ध्यान से, अभी अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक टर्म आ गया cos square theta plus sine square theta, so that will become one obviously. तो मैंने कर दिया क्या, four into two cos theta का टू कॉस थीटा रहा, इसका वैल्यू हो गया वन, आइडेंटिटी है, whole divided by two plus cos theta का होल स्क्वायर माइनस वन का माइनस वन यहाँ पे रख दो। इतना तक क्या सबका क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। उसके बाद आ जाते हैं क्या, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, फोर जो बाहर में था उसको मल्टीप्लाई कर दो, तो four into two cos theta eight cos theta, four into one that is plus four, minus इधर में इसको एलसीएम लेके यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, तो टू प्लस कॉस थीटा का whole square whole divided by two plus cos theta का होल स्क्वायर। अभी पूरा ब्रैकेट को मैं खोल दे रहा हूँ इधर, तो हो रहा है कितना eight cos theta plus four, यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला डाल दो, यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला डाल दो, फोर और डायरेक्टली माइनस है तो माइनस भी हो जाएगा सारा कुछ, four minus four minus four cos theta minus cos square theta whole divided by two plus cos theta का होल स्क्वायर। तो plus four minus four cancel, बचा कितना बच्चों eight cos theta minus four cos theta, बचा कितना फोर कॉस थीटा माइनस यहाँ पे कितना हो गया cos square theta whole divided by two plus cos theta का होल स्क्वायर। अभी यहाँ दोनों से कॉस थीटा क्या कॉमन जा सकता है, तो कॉस थीटा कॉमन लेने तो पहले में कितना बचेगा फोर माइनस दूसरा में कितना बचेगा कॉस थीटा, तो यहाँ पे आपका डेरिवेटिव निकल के आ जा रहा है, फाइनली डेरिवेटिव आपका निकल के आ जा रहा है cos theta into four minus cos theta whole divided by two plus cos theta का होल स्क्वायर। क्या इतना तक सबका क्लियर है? थोड़ा सा लिख देंगे क्योंकि ये डेरिवेटिव वाला टर्म ही थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, और मैं चाहता तो ऐसे भी रख पाता, बट मैंने क्यों ऐसे फॉर्मेट में रखा, क्योंकि अगर आप फैक्टर फॉर्मेट में रखोगे तो सारा टर्म को इंडिविजुअली चेक कर सकते हो कि वो जीरो से बड़ा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ठीक है, तो हम इंडिविजुअली चेक करते हैं कि कॉस थीटा जीरो से बड़ा हो रहा है कि नहीं, फोर माइनस कॉस थीटा जीरो से बड़ा हो रहा है कि नहीं, और two plus cos theta zero का स्क्वायर जीरो से बड़ा हो रहा है कि नहीं। सिंपल से बात, कॉस थीटा हमारा इंटरवल कितना दिया था, जीरो से पाई बाई टू दिया था, तो इन जीरो से पाई बाई टू यहाँ पे देखेंगे अभी यहाँ पे हमने साइड में किया है, जगह नहीं था। तो इन जीरो से pi by two cos theta is greater than zero, obviously बात है एस टी सी रूल में पहला क्वाड्रेंट में सबको ही जीरो से बड़ा होता है, तो कॉस थीटा भी पॉजिटिव होता है। और नीचे वाला जो है टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, मैंने फिर से बोला कि होल स्क्वायर दे दिया, मतलब नेगेटिव होने का चांस नहीं है और जीरो होने का भी चांस नहीं हो रहा है, तो ऑब्वियसली वो ग्रेटर देन जीरो, जीरो होने का चांस होगा भी, तो इंक्रीजिंग में हमारा जीरो होने से भी चलेगा, तो obviously that will must be greater than और इक्वल टू जीरो और ग्रेटर देन जीरो, तो two plus cos theta का whole square always greater than zero. तो कॉस थीटा को मैंने दिखा दिया greater than zero, two plus cos theta का होल स्क्वायर को भी मैंने दिखा दिया ग्रेटर देन जीरो। बाकी रहा क्या, क्योंकि मुझे सारा टर्म को दिखाना है, बाकी रह गया हमारा फोर माइनस कॉस थीटा को, तो उसको दिखाने के लिए मैं नीचे आ रहा हूँ, ठीक है। अभी ध्यान से देखो, हमको क्या पता है कॉस थीटा का मैक्सिमम वैल्यू कितना होता है। कॉस थीटा का जो मैक्सिमम वैल्यू होता है वो होता है वन, मिनिमम होता है माइनस वन, मैक्सिमम होता है वन। तो we can write cos theta is less than minus one, cos theta हमेशा लेस देन माइनस वन होगा। तो मुझे उसको फोर माइनस कॉस थीटा बनाना है, क्योंकि मुझे फोर माइनस कॉस थीटा को चेक करना है ना। तो फोर माइनस कॉस थीटा बनाने के लिए मैंने माइनस दोनों साइड में मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस। तो जब मैं माइनस मल्टीप्लाई कर दूंगा तो साइन विल बी चेंज। जैसे कि आपको पता है लीनियर इनइक्वालिटी में जब three is less than four होता है तो minus three is greater than minus four हो जाएगा, तो इसीलिए साइन चेंज कर दिया मैंने। तो, तो minus cos theta will be greater than minus one हो गया। फिर मुझे फोर को भी ऐड करना है, तो दोनों साइड में फोर ऐड कर दो, तो four minus cos theta is greater than four minus one. तो फोर ऐड करने से कुछ चेंज नहीं होगा, तो four minus cos theta is greater than four minus one. अच्छा, फोर माइनस कॉस थीटा बच्चों अभी क्या हो गया, फोर माइनस कॉस थीटा तो हो गया, और फोर माइनस वन कितना, यहाँ पे मैंने गलती से एफ डैश थीटा लिख दिया है, ये actually four minus cos theta ही होगा, मैंने गलती से वहाँ पे एफ डैश थीटा लिख दिया। तो four minus cos theta is greater than three, और ग्रेटर देन थ्री है मतलब वो तीन से बड़ा होगा, मतलब ऑब्वियस सी बात है वो जीरो से ही बड़ा होगा। अगर वो तीन से बड़ा है तो ऑब्वियस सी बात है वो जीरो से भी बड़ा होगा, जो कि मुझे दिखाना था। तो मैंने फाइनली प्रूफ क्या कर दिया कि फोर माइनस कॉस थीटा भी जो है हमारा क्या है, जीरो से बड़ा है। Is that clear? और एक बार समझो, थोड़ा सा ये वाला स्टेप में कंफ्यूजन हो सकता है। मैंने पहले cos theta greater than one रखा क्योंकि उसका मैक्सिमम वैल्यू वन रहता है, फिर मैंने दोनों साइड में माइनस मल्टीप्लाई कर दिया तो minus cos theta will be greater than minus one, sign will be change. फिर मुझे फोर माइनस कॉस थीटा लाना था, दोनों साइड में मैंने फोर को ऐड कर दिया, तो four minus cos theta is greater than four minus one. अभी फोर माइनस, यहाँ पे मैंने गलती से एफ डैश थीटा लिख दिया, ये एफ डैश थीटा नहीं है, तो यहाँ पे हमको मिला क्या, four minus cos theta is greater than four minus one कितना, थ्री। तो अगर वो तीन से बड़ा है तो ऑब्वियसली वो जीरो से ही बड़ा होगा, ऑब्वियसली बात है। तो you can write in the next step that is four minus cos theta is greater than zero, जो कि हमको निकालना था। तो मैंने ऑलरेडी पहले मैं यहाँ पे निकाल दिया था ऑलरेडी कि cos theta is greater than zero, यहाँ पे मैंने निकाल दिया था टू प्लस कॉस थीटा का square is greater than zero, और लास्ट स्टेप में मैंने क्या दिखा दिया कि four minus cos theta is also greater than zero. तो अगर मैं समअप कर दूं टोटल वैल्यू को, तो यहाँ पे क्या हो गया, चेक कर लो, क्या चेक कर लो बच्चों कि cos theta is greater than zero, Cos theta is greater than zero, two plus cos theta का होल स्क्वायर भी ग्रेटर देन जीरो, और लास्ट टाइम में मैंने दिखा दिया four minus cos theta is also greater than zero. तो we can say the total value is greater than zero, and if total value is greater than zero तो we can say f dash theta is also greater than zero. If total value is greater than 0, then f dash theta is also greater than 0, and if f dash theta is greater than 0, then obviously f of theta और f of x, और x, ये भी x नहीं है, that is f of theta, क्योंकि वो थीटा में दिया है, then f of theta equal to y is increasing function on 0 से pi by 2। Is that very much clear बच्चों? बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन था। बस डेरिवेटिव में अगर आप लोग फैक्टर फॉर्म तक ले आ रहे हो तो उसके बाद आराम से कर लोगे, बस लास्ट स्टेप में थोड़ा सा आपको देखना है, ये वाला स्टेप। आई होप ये वाला क्लियर है, तो थोड़ा सा लिख देंगे कॉमेंट सेक्शन में अगर क्लियर है सबका तो। बहुत बढ़िया। 7 नंबर एंड 9 नंबर और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा उसको टिक करके रखेंगे, ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है। आते हैं फिर बच्चों इसके बाद जो भी क्वेश्चन है बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है, तो मैं बस थोड़ा सा हिंट देके चला जाता हूँ, बाकी आप लोग कर लेना इसको। 10 नंबर में आ जाएगा, बोला है prove that the logarithmic function log x is strictly increasing on zero से जीरो से इन्फिनिटी, मतलब पॉजिटिव जीरो इंक्लूडिंग पॉजिटिव वैल्यू के लिए लॉगरिथमिक फंक्शन जो है वो क्या है हमारा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होना चाहिए। स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग मतलब स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग जहाँ पे है थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि आपको f dash x must be greater than zero करना है। और नॉर्मल इंक्रीजिंग में आप कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, बट स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बोल दिया मतलब आपको वहाँ पे ग्रेटर देन जीरो दिखाना पड़ेगा जैसे भी करके। तो क्या हम स्टार्ट करें इसका प्रूविंग? तो f of x equal to log x, तो f dash x will be how much बच्चों, वन बाई एक्स, ऑब्वियस सी बात है। तो एक्स जो होता है जीरो से जीरो से इन्फिनिटी में, जीरो से इन्फिनिटी में obviously we can say x is greater than zero, क्योंकि जीरो इंक्लूड नहीं है। जीरो से इन्फिनिटी बोला है मतलब जीरो is not included. Zero से बड़ा कोई भी वैल्यू लेंगे तो ऑब्वियसली एक्स जो वैल्यू लेंगे वो पॉजिटिव ही निकलेगा। तो जीरो से इन्फिनिटी में x is greater than zero, तो उसका रेसिप्रोकल भी क्या हो जाएगा ग्रेटर देन। अगर फाइव आपका पॉजिटिव है तो वन बाई फाइव भी उसका पॉजिटिव है, अगर हंड्रेड आपका पॉजिटिव है तो वन बाई हंड्रेड उसका रेसिप्रोकल भी एक पॉजिटिव होगा, नेगेटिव तो होने का चांस नहीं है। तो देन इफ, तो इसलिए मैंने ये लिखा है कि as x is greater than zero for zero से इन्फिनिटी, देन उसका reciprocal that is one by x is also greater than zero from zero से इन्फिनिटी। तो वन बाई एक्स क्या है, हमने डेरिवेटिव को निकाल दिया था, तो वन बाई एक्स अगर ग्रेटर देन जीरो है then f dash x is also greater than 0, and if f dash x is greater than 0 then we can say f, f of x is strictly increasing on 0 से infinity. Is that clear? So this is the simple proof. तो ये प्रूफ तो नहीं आएगा, बट ऐसे बोल सकता है कि the logarithmic function is dash on 0 से infinity. Uh, answer, um, question में देगा S I, S D और नॉन ऑफ दिस. तो आपको वो कॉन्सेप्ट के थ्रू जाना है। NCERT का एक्सरसाइज कर देने से जो हमारा चालीस ऑन चालीस आ जाएगा वो नहीं है, कॉन्सेप्ट को समझना है तभी जाके आप लोग अच्छे से चालीस ऑन चालीस रख पाओगे। I hope question number 10 भी ऑल्सो बहुत क्लियर है आप लोगों के लिए। क्या हम क्वेश्चन नंबर 11 में आ जाए बच्चों?
बहुत बढ़िया, टेन तक सबका क्लियर है? एक बार थोड़ा सा लिख देंगे कमेंट में, कमेंट बॉक्स में थोड़ा सा बच्चों मैं देखना चाहता हूँ, सबका टेन नंबर तक पूरा क्लियर हो जाना चाहिए। बीट बाय बीट मैं करवा दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा सा भी कन्फ्यूजन ना रहे। क्या हम इलेवन नंबर में आ जाए? हाँ सर चलिए। बोला है कि प्रूव that, यहाँ पे बोला है कि prove that the function f given by f of x equal to x square minus x plus 1 is neither increasing nor strictly decreasing, uh, neither strictly increasing nor strictly decreasing on minus one से वन। तो ये हमारा सिक्स नंबर वाला केस आ गया जहाँ पे कि आपको माइनस वन से वन में नाइदर इंक्रीजिंग नॉर डिक्रीजिंग दिखाना है। इसका मतलब ये है कि उसके अंदर में एक ऐसा वैल्यू आ जाएगा, उसके अंदर में मैंने माइनस वन यहाँ पे है, यहाँ पे वन, उसके अंदर में एक ऐसा वैल्यू आ जाएगा, मतलब क्रिटिकल पॉइंट, जहाँ पे कि ये दोनों में आइदर वो पॉजिटिव हो रहा होगा, ये दोनों में नेगेटिव, क्योंकि हमारा नाइदर इंक्रीजिंग नॉट डिक्रीजिंग तब होता है जब वो पर्टिकुलर इंटरवल के अंदर और एक छोटा सा सब इंटरवल निकल जाता है, जिसमें कि पहला इंटरवल में आइदर वो पॉजिटिव होकर दूसरा इंटरवल में नेगेटिव हो जाएगा या फिर नेगेटिव होकर पॉजिटिव हो जाएगा। मेरा बात को समझो, इसलिए मैंने पहले से ही आपको समझा के रखा है कि नाइदर इंक्रीजिंग नॉट डिक्रीजिंग होने के लिए आपका एक ही इंटरवल में उसका दो वैल्यू चेंज हो जाएगा, मतलब उसका एफ डैश एक्स, उसका डेरिवेटिव पॉजिटिव भी होगा या फिर नेगेटिव भी होगा, दोनों होगा, तभी जाके ना नाइदर इंक्रीज, और वो प्रूव करने बोला है। तो ऑब्वियस सी बात है माइनस वन से वन के अंदर एक ऐसा सब इंटरवल आपका निकलेगा, एक ऐसा क्रिटिकल पॉइंट निकलेगा जो क्रिटिकल पॉइंट का लेफ्ट साइड का वैल्यू के लिए वो आइदर पॉजिटिव या नेगेटिव हो रहा होगा और राइट साइड के वैल्यू के लिए आइदर पॉजिटिव, क्योंकि अगर दोनों में पॉजिटिव निकलेगा तो वो तो इंक्रीजिंग हो जाएगा और दोनों में नेगेटिव निकलता तो वो डिक्रीजिंग होता, बट वो नाइदर इंक्रीजिंग नॉट डिक्रीजिंग बोला है। बात का गहराई को समझो, क्लियर समझ गए क्वेश्चन? अभी आते हैं, सिंपल सी बात है, जब फंक्शन दिया रहेगा उसका एफ डैश एक्स निकाल दो, f dash x equal to x minus one. तो क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए एफ डैश एक्स को जीरो पकड़ लो। एफ डैश एक्स को जब हम जीरो पकड़ लेंगे तो वहाँ से हमारा कितना निकल रहा है, वन बाई टू निकल रहा है। तो मैंने नहीं निकाल के भी डायरेक्टली एस आई कर दिया, तो एस आई के लिए f dash x must be greater than zero, तो वहाँ से डायरेक्टली आपका इंटरवल भी निकल जाएगा। तो two x minus one is greater than zero, then x का वैल्यू कितना मिल रहा है, वन बाई टू से बड़ा, तो वन बाई टू से बड़ा के लिए वन बाई टू से वन के लिए वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो रहा है, और f dash x less than zero किसके लिए होगा, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग के लिए। तो two x minus one is less than zero, then x will be less than one by two. तो माइनस अच्छा मैंने यहाँ पे गलती से वन बाई टू इन्फिनिटी लिख दिया, जल्दी से इसको चेंज करो बच्चों, गलती से हो गया यहाँ, मैं यहाँ पे रेक्टिफाई कर देता हूँ। यहाँ पे एक्चुअली इन्फिनिटी ने हमारा इंटरवल वन तक दिया है ना, तो इंटरवल इन्फिनिटी कैसे हुआ, इसको काटो, इसको कर दो वन, मतलब मैं इसको पूरा को काटता हूँ और उसके जगह में हम लिख देते हैं x belongs to one by two से वन तक वो क्या देगा आपको, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग देगा, और यहाँ पे माइनस वन से वन बाई टू तक वो क्या देगा आपको, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग देगा। ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं उसका एक बनाऊँ तो माइनस वन और वन तो यहाँ पे था, बट उसके अंदर में मैंने बोला ना एक सब इंटरवल निकल गया वन बाई टू में, तो वन बाई टू के अंदर क्या हो गया कि माइनस वन से वन बाई टू के अंदर वो क्या दे दिया, उसका डेरिवेटिव नेगेटिव हो गया, और वन बाई टू से वन के अंदर उसका डेरिवेटिव कितना हो गया, जीरो हो गया, ये प्लस हो गया। तो ये इंटरवल के लिए वो आपका स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो गया, ये वाला इंटरवल के लिए वो आपका क्या हो गया, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो गया। और एक ही पर्टिकुलर इंटरवल में हम जब चेक करेंगे माइनस वन से वन के अंदर, तो वो ऑलरेडी एस डी भी हो रहा है, एस आई भी हो रहा है। तो एक ही इंटरवल के अंदर अगर आपका पॉजिटिव और नेगेटिव या फिर नेगेटिव और पॉजिटिव होता है एक फंक्शन, तो वो वाला फंक्शन को हम कौन से कैटेगरी में रखते हैं, नाइदर इंक्रीजिंग नॉट डिक्रीजिंग वाला कंडीशन में रखते हैं, क्योंकि वो माइनस वन से वन तो बोला था, बट माइनस वन से वन के अंदर में हमें वन बाई टू मिल गया, जहाँ पे कि माइनस वन से वन के अंदर, वन बाई टू के अंदर वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो रहा है। माइनस वन बाई टू से वन के अंदर ये, ये रेक्टिफाई कर देना ये दोनों को, मैंने गलती से इन्फिनिटी लिख दिया, वो एक्चुअली माइनस वन और प्लस वन होगा। तो हमारा क्या मिला आपको, माइनस वन से वन के अंदर वो एस आई मिला और, अ, सॉरी, वन बाई टू से वन के अंदर वो एस आई मिला और minus one by minus one से वन बाई टू के अंदर एस डी मिला। तो एक ही इंटरवल में अगर वो पॉजिटिव नेगेटिव हो जा रहा है तो that is called as neither increasing nor decreasing वाला concept, and, and hence f of x is neither increasing nor decreasing on minus one से one. Is that clear? I hope ये वाला क्वेश्चन भी क्लियर है सबका। थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में लिखेंगे अगर क्लियर है सबका कॉन्सेप्ट तो। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था और बहुत क्लियर हो जाना चाहिए इसका कॉन्सेप्ट, ठीक है। ट्वेल्व नंबर भी वैसे ही लिखा है फाइंड द इंटरवल वाला, इसलिए मैंने आपको आपके लिए वो होमवर्क छोड़ा, तो वो वाला आप लोग खुद से कर लेना, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। इज दैट क्लियर बच्चों? ट्वेल्व नंबर हो जाएगा। थर्टीन नंबर भी करना नहीं चाहिए था, बस मैं करके आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ थोड़ा कि क्या है। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है वो, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आप ले सकते हो कि बोला है कि कुछ इंटरवल दिया है, जैसे कि जीरो से वन, पाई बाई टू से पाई, जीरो से pi by two, none of this. वो बोला है on which in following interval the function f is given by f of x equal to x to the power hundred plus sine x minus one is strictly decreasing. S D होना चाहिए, एस डी मतलब उसका डेरिवेटिव जो होना चाहिए वो लेस देन जीरो होना चाहिए। स्ट्रिक्टली बोल दिया मतलब स्ट्रिक्टली जहाँ पे बोल देगा ना वहाँ पे आप स्ट्रिक्टली थोड़ा देखना पड़ेगा कि डेरिवेटिव हमारा लेस देन जीरो होना चाहिए। तो सारा में चेक करना पड़ेगा फिर। तो पहले, पहले तो आपको डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा। तो पहले जब हम डेरिवेटिव निकालेंगे तो एफ ऑफ एक्स था हमारा x to the power hundred plus sine x minus one, तो उसका डेरिवेटिव हो जाएगा x to the power hundred का hundred x to the power ninety nine, sine x का हो जाएगा कॉस एक्स, वन का तो माइनस वन का तो जीरो ही होगा। तो जीरो से वन में कॉस एक्स तो हमेशा जीरो होगा, जीरो से बड़ा होगा पॉजिटिव होगा, और hundred into x to the power ninety nine भी जीरो से वन के अंदर वो पॉजिटिव होगा। तो दोनों को ऐड कर देंगे तो ऑब्वियसली दोनों ही पॉजिटिव है, मतलब एफ डैश एक्स भी हमारा पॉजिटिव निकला, तो इसमें वो निकल गया आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। फिर पाई बाई टू से पाई में देखो, पाई बाई टू से पाई में क्या होगा ना, कॉस एक्स क्या होगा, पाई बाई टू से पाई में कॉस एक्स क्या होगा, पाई बाई टू से पाई में कॉस एक्स क्या होगा, नेगेटिव होता है। पाई बाई टू से पाई में कॉस एक्स क्या होगा बच्चों, नेगेटिव होगा, ठीक है ना। But for x belongs to पाई बाई टू से पाई कॉस एक्स नेगेटिव, और पाई बाई टू से पाई में अगर हम रेडियन में कन्वर्ट करेंगे, यहाँ पे मैंने गलती से I think लिख दिया है, ये भी हमारा लेस देन ही हो रहा है। हाँ, पाई बाई टू से पाई में कॉस एक्स तो नेगेटिव है, और अगर हम पाई, पाई का रेडियन वैल्यू लेंगे ट्वेंटी टू बाई सेवन और उसको पुट करेंगे तो यहाँ पे वो नेगेटिव निकल रहा होगा। तो अगर नेगेटिव और नेगेटिव मल्टीप्लाई करेंगे तो वो पॉजिटिव निकल गया, तो दोनों को ने-, ये नेगेटिव निकला, ये भी नेगेटिव निकला, तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या पॉजिटिव। तो एफ डैश एक्स तो ऐसा ही होगा ना, हमको एफ डैश एक्स को चेक करना है। तो यहाँ मैंने गलती से यहाँ पे ग्रेटर लिख दिया, लेस होगा। और जीरो से पाई बाई टू में कॉस एक्स भी पॉजिटिव, और जीरो से pi by two, pi by two को रेडियन में कन्वर्ट करके यहाँ पे पुट करेंगे, ये भी आपको पॉजिटिव वैल्यू देगा। तो ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव, मतलब इसका दोनों का एडिशन भी क्या होगा ऐसा ही। तो तीनों ही केस में हमने क्या देखा कि ए में भी वो ऐसा ही हो रहा है, बी में भी वो ऐसा ही हो रहा है, सी में भी वो ऐसा ही हो रहा है, मतलब उसका जो डेरिवेटिव वो ग्रेटर देन जीरो हो रहा है। बट आपको क्या दिखाना था, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग दिखाना था। वो बोला है on which interval the function is strictly decreasing, but पहला तीनों केस में ही वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो रहा है। Then obviously एकलौता हमारा ऑप्शन बच रहा है, that is none of this, क्योंकि ऐसा कोई भी इंटरवल यहाँ पे नहीं है जिसमें कि वो क्या हो रहा है, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो रहा है। तो is that clear? तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर देंगे, इसको नेगेटिव कर देंगे और बाकी सारा सेम है। तो पहला तीन केस के लिए ही वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो गया, बट आपको स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग दिखना, दिखाना था। So option number D will be the correct answer, that is none of this. Is that very much clear बच्चों? थर्टीन नंबर भी क्लियर है सबका, बहुत बढ़िया। क्या हम फोर्टीन नंबर में आ जाएं? हाँ सर चलिए फोर्टीन नंबर देखो बच्चों बहुत ध्यान से, it is one of the most important question you can say. मतलब ये एक मतलब वैसा क्वेश्चन है जो कि आने का तो चांस बहुत कम है, बट आने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो देखो cbse वही छोटा छोटा क्वेश्चन देता है जो आने के कम चांसेस होता है वही वाला आ जाता है, बच्चे उसको out of the box question मानते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में क्या है चेक करो, क्वेश्चन में क्या है देखो बच्चों, सबको ही हूँ प्रेजेंट, थोड़ा सा आपका अपना रिस्पॉन्स दे देंगे। सबको समझ में आ रहा है? थर्टीन नंबर तक सबका क्लियर है कॉन्सेप्ट? थर्टीन नंबर तक क्या सबका क्लियर है कॉन्सेप्ट? फोर्टीन नंबर में आ जाए क्या हम? हाँ सर आ जाइए। फोर्टीन नंबर में क्या बोला है बच्चों देखो क्वेश्चन को, find the least value of a. एक आपको लीस्ट वैल्यू निकालना है सच that ये जो फंक्शन है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ऑन वन से टू, वन से टू में वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा, मतलब वन से टू में उसका जो डेरिवेटिव होगा वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बोलते हैं मतलब ग्रेटर वन से टू में उसका डेरिवेटिव ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। तो ए का कौन सा वैल्यू के लिए ऐसा होगा वो बोल रहे हैं। तो सिंपल सी बात है, अगर फंक्शन दिया है तो उसका डेरिवेटिव निकाल दो टू एक्स प्लस ए। तो वन से टू में अगर एक्स हमारा वन से टू है तो मुझे टू एक्स को देखना है क्या होना चाहिए। तो अगर एक्स वन से टू को बिलोंग्स करता है, क्योंकि इंटरवल हमारा वन से टू है, तो टू एक्स हमारा किसको बिलोंग्स करेगा, मल्टीप्लाई कर दो टू, तो टू से फोर में बिलोंग्स करेगा। और टू एक्स प्लस ए, क्योंकि हमारा डेरिवेटिव निकला टू एक्स प्लस ए, तो हम टू एक्स प्लस ए को चेक करेंगे। तो एक्स अगर वन से टू में है तो टू एक्स हो गया टू से फोर, टू मल्टीप्लाई कर दिए। और टू एक्स प्लस ए अगर हुआ तो मतलब मैं टू एक्स में ए, ए ऐड किया, ए तो मुझे पता नहीं है, तो ये इंटरवल में मुझे ए ऐड करना पड़ेगा। तो ये हो गया टू प्लस ए, ये हो गया फोर प्लस ए। हमको ए का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ये ध्यान में रखना है, समझ में आया। पहले मैंने डेरिवेटिव निकले, निकाला टू एक्स प्लस ए, तो as x belongs to one से two, then two x belongs to two से फोर, टू मल्टीप्लाई किया, फिर two x plus a will be how much. मैं अगर यहाँ पे ए ऐड किया तो इंटरवल में भी ए ऐड करना पड़ेगा, तो टू प्लस ए से फोर प्लस ए। तो क्या बोला, हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए कि एफ डैश एक्स हमारा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। तो एफ डैश एक्स हमारा बिलोंग्स कर रहा है किससे, किसके अंदर, two a plus two a, two plus a और फोर प्लस ए के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है। For f of x to be S I, मतलब उसको एस आई होने के लिए वन से टू के अंदर डेरिवेटिव क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। और डेरिवेटिव कब ग्रेटर देन, वो लीस्ट वैल्यू पूछा है, तो लीस्ट क्या वैल्यू हो सकता है बोल रहे हैं, तो वो तभी होगा the minimum value of f dash x greater than zero, then f dash x is greater. बहुत सिंपल सा बात है बच्चों, अगर इंटरवल का लीस्ट वैल्यू अगर उसको डेरिवेटिव को प्लस में दे रहा है तो ऑब्वियसली लीस्ट वैल्यू को ले लो, क्योंकि मतलब इंटरवल में मैंने वन से टू लिया, अगर आपका वन में ही डेरिवेटिव ग्रेटर देन जीरो हो रहा है तो that will be the least value. समझ में आ रहा है? तो, तो यहाँ पे लीस्ट वैल्यू कितना था, टू प्लस ए, तो टू प्लस ए को ग्रेटर देन जीरो ले लो, तो वहाँ से ए का वैल्यू मिल जा रहा है। समझ में आया? थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है बट समझना है आपको ध्यान से कि यहाँ पे मैंने इसीलिए लिखा है कि ध्यान से देखो कि for f of x to be S I तो f dash x greater than zero, तो वो कब ग्रेटर देन जीरो होगा, then if the minimum value of f dash x is greater than zero. तो minimum value of f dash x, तो हमारा इंटरवल क्या था, टू प्लस ए से लेके फोर प्लस ए, तो अगर आपका minimum value is greater than zero है तो ऑब्वियसली पूरा फंक्शन ग्रेटर देन जीरो होगा, लीस्ट वैल्यू पूछ फाइंड आउट करने के लिए। So the minimum value will be जो मिनिमल जो इंटरवल है उसको जीरो से बड़ा कर दो। तो क्योंकि हमारा ए का वैल्यू नहीं है तो two plus a is greater than zero, then a का वैल्यू कितना हो गया माइनस टू। तो ए का वैल्यू माइनस टू रखने से ही फंक्शन का डेरिवेटिव वहां से जीरो होना स्टार्ट हो रहा है, मतलब वो that is the least value. उसके बाद फिर हम कंटिन्यू करेंगे फोर प्लस ए तक, ठीक है। तो फोर प्लस ए तक अगर ए को यहाँ पे पुट करेंगे तो टू मिल रहा है, ठीक है। तो जीरो से टू में हो रहा है, बट ए का वैल्यू हमको चाहिए था तो ए का वैल्यू मिल गया कितना माइनस टू, क्योंकि हमने पहला वाला इंटरवल को जीरो से बड़ा कर दिया। तो पहला वाला अगर मतलब लोअर लिमिट अगर जीरो से बड़ा है then obviously the total function will be greater than zero. तो two plus a is greater than zero, then a will be greater than minus two. So the least value of a will be minus of two. अगर टोटल वैल्यू पूछता तो हम लिखते निकाल के कि माइनस टू से कितना तक हो रहा है, बट वो लीस्ट वैल्यू पूछा था, तो अगर टोटल वैल्यू पूछता है ए का तो हम कितना करते हैं यहाँ पे फिर निकालते हैं four plus a is greater than zero, then a will be greater than minus four, तो माइनस टू से माइनस फोर होता उसका आंसर। इज दैट क्लियर बच्चों? तो ए का जो लीस्ट वैल्यू होगा that will become minus two, जो कि हमको क्या देगा, उसका इंटरवल को जज करने के लिए देगा। So least value of a will be minus of two. Is that very much clear? सबको थोड़ा सा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, और एक बार देख लेना ध्यान से कि ये वाला क्वेश्चन मैंने क्यों इंपॉर्टेंट बोला था, इसके लिए इसको थोड़ा सा ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे और इसको ट्राई करेंगे, ठीक है। This I think fourteen number question. I hope ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाना चाहिए सबका।
बहुत बढ़िया। क्या बच्चों हम 15 नंबर क्वेश्चन में आए? अगर क्लियर नहीं है तो और एक बार देखना, मैं पता है मैं मुझे कुछ बच्चों का क्लियर नहीं हुआ होगा, अगर कुछ बच्चों का क्लियर नहीं है तो और एक बार देखेंगे, बट क्लियर करेंगे, करेंगे हाँ। डाउट, डाउट में रह गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा आप लोगों के लिए, तो इसलिए अगर क्लियर नहीं भी हुआ तो मुझे बताना ताकि मैं और एक बार आप लोगों को समझा सकूँ। क्या हम आगे बढ़ेंगे 15 नंबर क्वेश्चन में? This is one of the most important but normal question. बोला let I be the any interval of disjoint set from minus one से वन, मतलब माइनस वन से वन को हटा दो, तो माइनस वन से वन को हटा देंगे तो बचा कितना, आर माइनस माइनस वन से वन। डिसजॉइंट सेट बोला है, डिसजॉइंट फ्रॉम माइनस वन से वन, तो टोटल आर लेना है बट माइनस वन और वन को नहीं लेना है, तो कैसे होगा set, R minus minus one to one, और वो इंटरवल को वो क्या डिनोट किया है, आई में डिनोट किया है। Prove that the function f is given by f of x plus one by x is S I on I, मतलब आर आई जो है हमारा इंटरवल किसको डिनोट करे, आर माइनस माइनस वन से वन को डिनोट करे, तो ये इंटरवल में ये जो फंक्शन है x plus one by x वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होना चाहिए। ठीक है, कोई बात नहीं, देख लेते हैं। तो एफ ऑफ एक्स हमारा कितना दिया है बच्चों, x plus one by x, तो f dash x will be how much, x का डेरिवेटिव वन और वन बाई एक्स का derivative one by x square, तो one minus one by x square, उसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो x square minus one by x square हो गया। तो as x belongs to I then x belongs to क्या, मैंने जैसे बोला आपका इंटरवल कौन सा हो गया, आर माइनस माइनस वन से वन। तो अगर एक्स अगर माइन आर को छोड़ के माइनस वन से वन को छोड़ के और कुछ भी वैल्यू है तो उसका जब हम क्या ले जाएंगे, स्क्वायर ले जाएंगे, देन ऑब्वियसली वो ग्रेटर देन वन होगा, ऑब्वियसली वो ग्रेटर, क्योंकि जब हम स्क्वायर लेते हैं वो जीरो से इन्फिनिटी तक होता है, बट जीरो से इन्फिनिटी के लिए हमारा जो माइनस वन से वन है वो तो हटा दिया गया ना, मतलब वो इंटरवल ही नहीं है, तो स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, वन से हो रहा है, वन से इन्फिनिटी तक, तो obviously x square is greater than one, और अगर x square is greater than one हुआ then x square minus one is greater than zero हो जाएगा। समझे कि नहीं? और एक बार समझो, ये नंबर लाइन है, ये है आपका माइनस वन, ये आपका वन। जब हम कोई भी एक्स स्क्वायर लेते हैं वो कहाँ से होता है, जीरो से इन्फिनिटी तक होता है, बट यहाँ पे जीरो से ये तो हटा दिया गया है ना हमारा, तो ये तो नहीं है, तो कहाँ से होगा, वन से इन्फिनिटी होगा, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन वन ही होगा ये वाला इंटरवल के लिए। और अगर x square greater than one हो रहा है then x square minus one, one को इधर ले आओ तो ग्रेटर देन कितना हो जाएगा, जीरो। तो सर आपने ये क्यों किया, क्योंकि मुझे ये वाला को जीरो से बड़ा दिखाना है, यहाँ पे है ना हमारा, तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को जीरो दिखाना है, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन को मैंने पहले दिखा दिया, that is your greater than zero, clear. और एक्स स्क्वायर अगर लेंगे तो वो अगर जीरो से बड़ा है, वन से बड़ा है, तो मतलब ऑब्वियसली जीरो से ही बड़ा होगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन भी जीरो से बड़ा है, एक्स स्क्वायर भी जीरो से बड़ा है, then the total value will become greater than zero, obvious सी बात है। तो यहाँ पे मैंने लिखा as x square minus one is greater than zero, समझ में आया सबको बच्चों? As x square minus 1 is greater than 0 and x square is also greater than 0, uh, since x is not equal to 0, then x square minus 1 by x square, the total value is also will become greater than 0. And if x square minus 1 by x square is only greater than 0, क्योंकि 0 होने का चांस नहीं है, क्योंकि माइनस वन से वन हमारे इंटरवल में ही नहीं है, तो 0 तो नहीं होगा कभी, तो only strictly greater than 0 होगा। And if x square minus one by x square is strictly greater than 0, then f dash x is also strictly greater than 0, and if f dash x is strictly greater than 0, then f of x is S I on I. Is that clear?
बहुत बढ़िया क्वेश्चन था और आई होप ये वाला भी समझ में आ गया होगा सबको। क्लियर है बच्चों? 15 नंबर भी सबका क्लियर है? थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि हाँ सर क्लियर है बोल के। अगर नहीं भी क्लियर है तो मुझे बताना बाद में, मैं करके आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है। 16 नंबर में आते हैं, बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है और ये वाला क्वेश्चन भी कहीं पे आया था, एक क्वेश्चन मैंने देखा था कहीं पे, अच्छा क्वेश्चन है। ये छोटा छोटा क्वेश्चन ही आने का चांसेस ज़्यादा हो रहा है आपको एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन के लिए, तो इस छोटा छोटा क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। बहुत सिंपल सा है, बोला है कि prove that the function f is given by f of x equal to log sin x is SI strictly increasing on 0 से pi by 2 and strictly decreasing on pi by 2 से पाई। ये बहुत सिंपल सा है, log sin x का डेरिवेटिव निकालो फिर चेक कर लो, ठीक है। तो मैंने फंक्शन को लिखा log sin x, तो f dash x will be log sin x, मतलब चेन रूल में log sin x का 1 बाई sin x और sin x का कितना cos x, तो 1 by sin x into cos x will become कितना cot x। अभी 0 से पाई बाई 2 में cot x क्या है, पाई बाई 2 से पाई में cot x, 0 से पाई बाई 2 में प्लस है तो उसमें एस आई, और पाई बाई 2 से पाई में cot x negative है तो एस डी, खत्म। ये तो सबको पता है, ये करने का ही बात नहीं है। अगर आप लोग अभी तक क्लियर हो पूरा एस आई एस डी तो आराम से ये डायरेक्टली एक स्टेप में हो सकता है कि 0 से पाई बाई 2, ऑब्वियसली बात है ए एस टी सी रूल में पहला में सब पॉजिटिव, यहाँ पे साइन और कॉसेक पॉजिटिव, यहाँ पे यहाँ पे साइन और कॉसेक पॉजिटिव, यहाँ पे टेन और कॉट पॉजिटिव, यहाँ पे कॉस और सेक पॉजिटिव। तो मुझे कॉट का बात चाहिए, तो कॉट हमारा फर्स्ट और थर्ड में पॉजिटिव होता है, बट 0 से पाई बाई 2 में पॉजिटिव है, F dash x is positive, तो उसके लिए वो क्या हो गया, एस आई हो गया 0 से पाई बाई 2 में कॉट है, और पाई बाई 2 से पाई में कॉट एक्स क्या है, नेगेटिव है, कॉट एक्स नेगेटिव है मतलब एफ डैश एक्स भी नेगेटिव हुआ, तो ऑब्वियसली अगर f dash x is negative then for that interval it is strictly decreasing and for ऊपर वाला इंटरवल 0 से pi by 2 is strictly increasing, तो एंड हेंस हो गया प्रूफ, ये भी हो गया प्रूफ, ये भी हो गया प्रूफ, खत्म। तो इस टाइप का क्वेश्चन तो हो जाना चाहिए। तो क्वेश्चन कैसे पूछेगा कि बोल देगा f of x equal to log sine x या फिर कॉस एक्स, और बोलेगा कि in which interval it is S I और in which interval it is S D, कुछ ऑप्शन दे दिया होगा तो आपको करना है, ठीक है। तो for same question 17, 18 and 19 number are the same question as 16 number, तो इसलिए ये तीनों को मैंने आप लोगों के लिए होमवर्क दे दिया। So thank you so much बच्चों, finally we have completed our 6.2 very nicely with very nicely with each and concept. मैंने ट्राई किया है कि हार्डली एक या दो क्वेश्चन मैंने छोड़ा है, बाकी सारा कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए करके रख दिया है। तो I hope सबको समझ में आ गया होगा। कोई अगर क्वेश्चन में डाउट है आप लोग उसको मार्क करके रखो और एक बार चेक करो, मैं प्रीफर करूँगा एक बार चेक करो और एक बार फिर मुझे बताओ कि अगर डाउट है तो मैं और एक बार आप लोगों को समझा दूंगा, वरना मेरे हिसाब से तो सारा कुछ क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि मैं ट्राई कर रहा हूँ ये पूजा वेकेशंस के अंदर ही आप लोग का 6.3 एंड 6.5 भी कंप्लीट कर दूँ। उससे क्या होगा ना, आप लोग का पूजा वेकेशन में आपका AOD कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जब भी ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट होगा तो आप लोग जाके बस रिवाइज करके ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट को गेन कर सकते हो, ठीक है। तो that's all for today, thank you so much. और जितना जल्दी हो सके इसको मेकअप करके 6.3 में आगे बढ़ो, जितना हो सके जितना हो गया उसको रिवाइज करो।
अभी तक डेट शीट निकला नहीं है, बट जब भी डेट शीट निकल जाएगा, आज निकलने वाला था, तो मैं आप लोगों को पोस्ट कर दूंगा। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में, अच्छे से पढ़ाई करो और कैसा लगा क्लास फीडबैक थोड़ा दे देना और बच्चों को थोड़ा ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को भी शेयर कर देना, ठीक है। और जो भी डाउट रहेगा मुझे इनबॉक्स में मैसेज कर दो, ठीक है। So that's all for today, thank you so much and, uh, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Till then take care all of you, stay safe, stay at home, जय जगन्नाथ।